दोस्तों, अगर आपको आपके फ़ोन में मैसेज पर otp nahi aa raha hai, कोई भी टाइप का ओटीपी किसी भी ऐप का, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे, इस वीडियो में हम आपको बताएँगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने फोन में एक बार सबसे पहले ये चेक कर लीजिए नेटवर्क आ रहे हैं कि नहीं। अगर नेटवर्क ही नहीं आ रहा है तो नेटवर्क प्रॉब्लम है, आप कहीं रूम के अंदर वगैरह बैठे हैं तो हल्का सा बाहर जाके देखिए, जहां पे भी आपके घर में नेटवर्क आ जाते हो ठीक ठाक, ओके, तो आप देखिए आपको ओटीपी आ जाएगा। बट अगर नेटवर्क आ रहा है फिर भी आप क्या करेंगे, एक बार अपने फोन में फ्लाइट मोड लगाइएगा, ओके। फ्लाइट मोड लगाने के बाद इसको हटाइएगा, ओके, और उसके बाद आप चेक करिए आपको ओटीपी आने लगा कि नहीं। फिर भी अगर नहीं आता है तो आप क्या करेंगे, आप जाएंगे गूगल प्ले स्टोर में और यहां पर मैसेजेस लिख करके सर्च करेंगे, ओके। मैसेजेस जब लिख करके सर्च करेंगे या फिर गूगल मैसेज लिख करके इस टाइप से सर्च कर लीजिएगा, या फिर मैसेजेस बाय गूगल, ओके, तो आपको जो है वो वाला ऐप दिखा देगा मैसेजेस का। अगर इसका अपडेट आया हुआ है तो आपको इसको अपडेट कर लेना है क्लिक करके, उसके बाद देखिए आपकी प्रॉब्लम सही हो जानी चाहिए। फिर भी प्रॉब्लम नहीं सही होती है तो आप क्या करेंगे, आप जाएंगे अपने फोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद करेंगे नीचे की ओर स्क्रॉल, नीचे की ओर स्क्रॉल करने के बाद ऐप्स पे क्लिक करेंगे, मैनेज ऐप्स पे क्लिक करेंगे, यहां पर सर्च करेंगे मैसेजेस, ओके, इस पे क्लिक करिए, यहां पे क्लियर डाटा पे क्लिक करके इसका क्लियर ऑल डाटा कर दीजिए, ओके, इससे आपका कोई मैसेज वगैरह डिलीट नहीं होगा, ओके। क्लियर ऑल डाटा करने के बाद आप सिंपली अपना मैसेजेस ऐप ओपन करिएगा, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करिएगा, नेक्स्ट पे क्लिक करिएगा और देखिएगा आपको जो है ओटीपी आने लगा कि नहीं। अगर फिर भी नहीं आता है तो आपको एक और ऐप यहाँ पे दिखेगा, बैक करेंगे तो फोन एंड मैसेजिंग स्टोरेज का, इसका क्लियर कैशे करिए, इसको फोर स्टॉप एक बार करिए और उसके बाद आप देखिए आपकी प्रॉब्लम सही होती है कि नहीं। अगर फिर भी नहीं सही होती है तो आप एक बार अपने फोन में पावर बटन दबाइए, अपने फोन को रीबूट या रीस्टार्ट करिए, उसके बाद देखिए आपकी प्रॉब्लम सही हो जानी चाहिए। बट अगर फिर भी आपको otp nahi aata hai तो आप ये चेक कर लीजिए जिस नंबर पे ओटीपी आना है उस पर रिचार्ज है कि नहीं। ऐसा तो नहीं उस पर रिचार्ज नहीं है और आप, अ, ओटीपी रिक्वेस्ट कर रहे हैं तो कैसे आएगा, तो उस पर रिचार्ज कर लीजिए, आपको ओटीपी आ जाएगा। और अगर इसके बाद भी रिचार्ज है फिर भी नहीं आ रहा तो जिस भी ऐप पर आप ओटीपी रिक्वेस्ट कर रहे हैं, जिस भी ऐप से ओटीपी आना है, आप थोड़ी देर बाद ट्राई करिएगा उस ऐप पर जाकर के, क्योंकि मे भी हो सकता है उस पर जो है, अ, मतलब टेक्निकल एरर टाइप से कुछ हो तभी आपको otp nahi aa raha hai, तो आप थोड़ी देर बाद ट्राई करेंगे तो आपको ओटीपी आ जाएगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज देखने के लिए।